Hello friend, welcome back to 360 Gyan. दोस्तों I am ishaan, good morning. दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूं कि आपका फाइनली mp board का 10वीं और 12वीं का RESULT कब तक डिक्लेयर किया जा सकता है, क्या प्रोसेस चल रही है RESULT के रिगार्डिंग, उस संबंध में आपको सारी कुछ जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो को अंत तक देखें। आपसे एक रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल 360 GYAN पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए एंड बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें, जिससे आपको मेरे लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल सकें। तो सबसे पहले दोस्तों आपको एक मैं जानकारी दे देता हूँ। दोस्तों देखिए, जो वीडियो मैं बनाता हूँ वे किसी ना किसी अपडेट के आधार पर वीडियो बनाता हूँ। बिल्कुल भी दोस्तों फेक वीडियो अपने मन से नहीं बनाता कि आपका RESULT इस तारीख तक आएगा। दोस्तों जो 22 जून वाली वीडियो बनाई थी दोस्तों, मैंने भी एक अपडेट के आधार पर बताई थी। आपने देखा था कि एबीपी न्यूज़ का अपडेट जिसमें कहा गया था कि मासिम की ओर से जानकारी निकल कर आ रही है कि आपका RESULT 22 जून को आ जाएगा। तो दोस्तों मैं क्लियरली बोलता हूँ हर वीडियो में कि मेरी जो डेट है एक्सपेक्टेड डेट है, कन्फर्म डेट मैं कभी नहीं कहता। जैसे जैसे मेरे पास अपडेट आता है उस आधार पर मैं वीडियो बनाते जाता हूँ। बट आप दोस्तों आप लोग क्या करते हैं कि उस वीडियो उस डेट को एग्जाम RESULT डेट को कन्फर्म समझ लेते हैं और उसके बाद RESULT नहीं आता है तो आप मेरे को फालतू की कमेंट मेरे चैनल पर करते हैं। तो दोस्तों आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है। मैं आपको हर एक अपडेट डेट mp board का देने की कोशिश करता हूं। तो दोस्तों आज एक नया अपडेट लेकर आया हूं आपका 10वीं और 12वीं के RESULT के रिगार्डिंग। तो दोस्तों आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों पत्रिका न्यूज़ का अपडेट है जिसमें कहा गया है कि मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल की 12वीं की परीक्षा 16 जून को खत्म हो गई थी। कोरोना वायरस लॉकडाउन की वजह से सो-, 9 से 16 जून के बीच 12वीं के बचे हुए पेपर की परीक्षा हुई। इस परीक्षा में शामिल ना हो पाए कोरोना पॉजिटिव और क्वारंटाइन छात्रों की परीक्षा उनके स्वस्थ होने के बाद ली जाएंगी। ऐसा पहली बार हुआ है कि जब परीक्षा को इतना लेट लिया गया हो। इससे पहले 15 मई तक 12वीं का परीक्षा परिणाम घोषित कर दिया जाता था। गौरतलब है कि कोरोना वायरस की वजह से 12वीं की परीक्षा बीच में रोक दी गई थी। तब तक 10वीं के पेपर हो चुके थे, बस 9 पेपर ही बाकी थे। इनमें से प्रमुख विषयों की परीक्षा ले ली गई है। 12वीं की इस परीक्षा के परिणाम जुलाई के अंतिम सप्ताह में घोषित होने की संभावना है। उधर इसी दौरान 10वीं की परीक्षा को निरस्त कर दिया गया था और जितने पेपर हो चुके थे उसी के आधार पर 20 से 25 जून के बीच परिणाम घोषित कर दिया जाएगा। तो दोस्तों फाइनली यहाँ पर एक्सपेक्टेड डेट है, बट दोस्तों मैं आपको 100% कंफर्मली कर देता हूँ आपका फाइनली RESULT 25 जून तक आ सकता है। और जो मैंने पिछली वीडियो में बात कही थी कि आपका RESULT 22 जून को आएगा, दोस्तों देखिए अभी उसका कुछ कंफर्म नहीं है, बट आपका फाइनली RESULT 20 जून से लेकर 25 जून के आसपास डिक्लेयर कर दिया जाएगा। इसके लिए दोस्तों जल्दी ही मंडल की ओर से ऑफिशियली डेट घोषित कर दी जाएगी एक या दो दिन में। तो दोस्तों अब आगे इसमें कुछ ज़रूरी बात और कही गई है, आपको मैं वो बता देता हूँ कि आपका फाइनली 12वीं के RESULT की क्या प्रोसेस चल रही है RESULT के लिए रिगार्डिंग। दोस्तों देखिए यहाँ पर कहा गया है कि 22 जून से जाएंगी जांची जाएंगी बोर्ड की परीक्षा की कॉपी। मतलब आपके जो 12वीं क्लास के पेपर दोस्तों 16 जून को खत्म हुए हैं उसकी कॉपी की जाँच यहाँ पर 22 जून से शुरू होगी। इसके लिए दोस्तों यहाँ पर 10 दिन का समय मंडल की ओर से दिया गया है, मतलब 30 जून तक कॉपियों की जाँच को कंप्लीट करना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर फाइनली आपका जो 12वीं क्लास का RESULT है उसमें कंप्यूटर वर्क्स मेरिट लिस्ट बनाने में कम से कम 10 से 15 दिन का समय लगेगा। उसके बाद फाइनली 20 जुलाई के आसपास दोस्तों आपका बारहवीं क्लास का RESULT भी डिक्लेयर कर दिया जाएगा। दोस्तों देखिए, आपको एक इंपॉर्टेंट बात और बता देता हूँ, आपकी जो पहले बारहवीं क्लास के पेपर हो गए थे उनकी कॉपियों की जांच दोस्तों यहाँ पर लगभग हो गई है। अब जो आपके पेपर हुए हैं 16 जून को खत्म हुए, उनकी कॉपियों की जाँच यहाँ पर दोस्तों होना है, जो 30 जून तक यहाँ पर कंप्लीट करने का निर्देश मंडल की ओर से दिया गया है। और फाइनली दोस्तों काफ़ी बड़ी अपडेट है, आपका RESULT का इंतजार जल्द खत्म होने वाला है। 20 से 25 जून के बीच 10वीं क्लास का RESULT दोस्तों डिक्लेयर होने के चांसेस हैं। दोस्तों एक्सपेक्टेड डेट है, कंफर्म डेट नहीं है। ऑफिशियली मंडल की ओर से दोस्तों एक या दो दिन में डेट घोषित कर दी जाएगी आपके RESULT के रिगार्डिंग। सारा कुछ यहाँ पर दोस्तों काम कंप्लीट हो गया है। 10वीं क्लास का भी मेरिट लिस्ट भी शायद लगभग मेरिट लिस्ट पर ही काम चल रहा है। कॉपियों का मूल्यांकन तो कंप्लीट कर लिया गया है। और दोस्तों देखिए, जो मंडल के सचिव थे अनिल सुचारी, उनकी ओर से भी कहा गया था कि आपका जो 10वीं क्लास का RESULT है जून के मध्य में यहाँ पर डिक्लेयर होगा। बट दोस्तों ऐसा नहीं हुआ, 15 जून को आपका RESULT नहीं आया। दोस्तों उसके बाद मैंने एक और वीडियो बनाई थी कि आपका एक सप-, एक सप्ताह के अंदर RESULT डिक्लेयर होगा। तो दोस्तों आप मान के चलिए कंफर्मली आपका RESULT 20 से 25 जून के आसपास डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो दोस्तों वीडियो में इतनी ही कुछ जानकारी थी। I hope दोस्तों आपको मेरी आज की जानकारी पसंद आई। जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जय हिंद, जय भारत।